तो आपके आहार नाल के बारे हुए चीक है तो चलिए वन बाई वन बात कर लेते हैं आप सभी जानते हैं कि elementary कैनाल, elementary कैनाल मतलब आहार नाल, वह मुख से स्टार्ट होके गुदा तक जाती है Шेक हैं तो सबसे पहले हम बात करेंगे यहाँ पर मुख के बारे हैं आहार नाल की दीवार जो है उसमें चार इस्तर पाए जाते हैं आहार नाल की दीवार में कितने इस्तर होते हैं चार इस तर्फ आए जाते हैं, फर्स्ट है आपका, सीरस कोट, उसके नीचे आता है, मस्क्यूलर कोट, सब म्यूकोसा कोट, एंड फोर्थ इस म्यूकोसा कोट, चीक हैं, तो यहां पर सबसे उपर का जो आवरण होता है, यह सबसे आउटर मोस्ट लेयर बनाता है, आपकी आहर नाल का, और सबसे अंदर की तरफ प्रेजेंट होता है, आपका म्यूकोसा कोट, चीक हैं, तो इन चार इस तरों से मिलकर बना होता है आपकी आहर नाल की दिवार है, चीक हैं, अब चलिए, अब हम बात कर लेते हैं, one by one कि सबसे पहले आते हैं आपके मुख में लिप्स लिप्स को हिंदी में बोला जाता है होट या ओस्ट के नाम से भी जानते हैं आपका ही है तो जब हम बात करेकरास लिप्स की तो लिप्स तो हमारे आउटर्मोस माउथ पर प्रिजेंट होती है विप्स के बाद आते आर्थे वेस्टीब्यूल एक संड़चना उती है जैसे हम बोलते हैं कि सब्सक्राइब कि समझे यह का वेस्टी ब्यूल हमारे जबडे वह लिप्स के बीच की जगा होती है तो जो हमारी लिप्स और टीथ की बीच की जगा जो होती है उसे हम बोलते हैं वैस्टी ब्यूल किस नाम से जानते हैं वैस्टी ब्यूल के नाम से जानेंगे उसके बाद आता है आपका तो यह सेसी Yaम के लुट झाँ पैविटी या फिर बकल के विटी ठी ऑ,, तो मुझ जो है मारा मूथ जो है वो अंदर की तरफ जहां जाकर खुलता है हमारे बकल कैविटी में खुलता है चीक है यह जो अगर आप में मुझ खोल कर देखेंगे तो आपको जो अंदर गोहार जिसनुमा जो एक समुछना दिखाई देगी उसे हम क्या बोलते हैं बकल कैविटी जब अब बात करें किलास बकल कैविटी की तो बक्कल कैविटी हमेशा हमारे इन गालों से चीक से हमेशा पवर्ड रहती है जी नेक्स अब हम बात कर लेते हैं इस औरल कैविटी मतलब बक्कल कैविटी में पाई जाने वाली कुछ घरंथियों के बारे में वन बात करते हैं जब हम बात करें औरल ग्लेंड के बारे में तो सबसे पहले बात करते हैं फिशेज फिशेज में सिर्फ वन पेर ही आपकी औरल ग्लेंड प्रिजेंट होती है चीक है और यह कौन सी होती है में मुकस ग्लेंड मतलब शलेशम ग्रंती जिसे हम दिमें बोलते हैं और यह शलेशम ग्रंती किसका स्तरावन करेगी शलेशम का मनलब म्यूकस का स्तरावन किया करती है एक नेक्स्ट एंफीबियन जब हम बात करें उभैचर की चीक है तो उभैचर में इनमें ग्रंतिया पाई जाती है जैसे इंटर मैक्सिलरी इंटर मैक्सिलरी ग्लैंड एंड लिंग्वल ग्लैंड चीक है तो इन में क्या मौझूद होती है इंटर मैक्सिलरी ग्लैंड एंड लिंग्वल ग्लैंड लिंग्वल ग्लैंड नाम से पता चल रहा है यह एसकी जीब के आसपास मौजूद ग्रणति होती है तो एम फीमियन की यह मौजूद होगी ठीक है देखिए एक लास पहली बात सभी अगर हम बात करें एम फीमियन के बारे में तो क्या सभी के सभी जितनी भी एम फिमियन होता है उन सभी में ये ग्लैंड मौजूद होती है तो येस उन सभी में ये औरल ग्लैंड प्रिजेंट रहती हैं जो इनको इनके शरीर को हमेशा चिकना हमेशा नम बनाए रखती हैं चिक है नेक्स्ट बात करेंगे हम रेप्टाइल्स के बारे में रेप्टाइल्स रेप्टाइल्स मतलब सरीस्रप सरीस्रप में जो ग्रंती पाई जाती है वो होती है पहले टाइन पहले टाइन ब्लैंड यह एक्चली होती है तालवी ग्रंती तालवी ग्रंती तालवी ग्रंती से नाम से जानते हैं शेक्टिंड इस लिंग्व इंड्स लिंग्वल ग्लेंड लिंग्वल ग्लेंड इंड्स जहां पर इसकी जीव उपस्तित है चीक है वहां पर एक ग्रंथी पाई जाती है बोगते हैं लिंग्वाल ग्लेंड थर्ड इस सब लिंग्वाल ग्लेंड चीक है और लास्ट में आती है लेबियल ग्लेंड आप लोगोंने जनरली देखा होगा कि जो रेप्टाइल्स है हम रेप्टाइल्स में जनरली किसकी बात मानते हैं इस्नेक्स की है न तो इस्नेक्स में मतलब सर्फ सर्फ में जो पॉईजन ग्लेंड होती है यह पॉईजन ग्लेंड हमेशा यह लेबियल ग्लेंड की ही रूपांतरित ग्रंति है तो यह poison gland जो है यह कुछ extra gland नहीं होती है बलकि labial gland का ही रूपांतरित रूप होती है जिसे हम poison gland के नाम से जानेंगे अब हम बात कर लेते हैं birds के बारे में तो birds में दो gland ही मौजूद होती है कौन-कौन सी होंगी sublingual and second is angle gland चीक है यह दो ग्रंती birds में पाई जाती है मतलब पक्षी वर्ग में यह दोनों ही ग्रंती मौजूद होंगी sorry अब हम बात करते हैं mammals के बारे में अब हम बात करेंगे मैं मर्स के बारे में कि क्लास जब बात करें इस्तंधारी जन्तुओं के बारे में तो चलिए बात कर लेते हैं कि झायं मौ अग्यों आश में लेडे हैं आशानन மें आशा हग जो आशानन कि नग्यों एडे़ इस्तंधानist में इस्तंधारी क अश बारे में छूद आए झाल झाल कर देखिए क्लास यहां हम बात कर रहे हैं सर इस तनी के बारे में चिक हैं मैमल्स के बारे में क्या कुछ बोल रहे हैं देखिए जब हम बात करें यहां पर मैमल्स के बारे में तो हम लोग जानते हैं मैमल्स में कितनी स्फ़ाइबरी ग्लेंड्स प्रीदी युझाल रेशाइबरी फेढ़ाइबरी ग्लेड्स प्रीदेद कमें से होती न कि भॉति ग्लेंड मुझूद होती है कान के पास कहां पर कान के पास मुझूद होती है वहीं सब मैक्सिलरी ग्लेंड जो है यह सब मैक्सिलरी ग्लेंड हमारा निचले वालों के जबड़ा होता है ना तो निचले वाले जबड़े के पीछे की तरफ मुझूद होती है सब मैक्सिलरी ग् बाद करें सबलंगल ग्रैंड की फेशंद्साम सबलंकल ग्रैंड मौजुद होती है हमारी जीव तर नीचे की तरफ आप तो यह कंद आ लेएजय जेव के नीचे की तरफ प्र मुशुद होती है शेए यह बात रही आपके इस नॉर्मल इसके बारे में चलिए अब हम बात करते हैं टंग की जब हम बात करें क्लास जीब को से पहले हम बात करने वाले हैं फिशिस के बारे में क्या हुआ है क्या हुआ है अच्छा चीब है हाँ जब हम बात करें आपके फिशिस के बारे में तो फिशिस में जो जीब पाई जाती है पहली बात तो यह बहुत वैसे होती है मासल मतलब बहुत मस्कूलर टाइब की तंग होती है मस्कूलर टाइब की होती है इन में फिशिस में जीब पाई तो जाती है लेकिन यह हमेशा इनके तालू से चिपकी हुई ही रहती है इसको यह अपनी मर्जी से बाहर की तरफ जनरली नहीं निकाल सकते है ना तो फिशिस जो तंग होती हो तो कैसी होगी आपकी या स till यमने के लिए मिलेगी है लेकर इन में होंगी लिए परन इंट होती है जो तो पहार प्रक्रावन परसम ओश्री के शेछेश को फाक्सों कि यह विकुली Cand São तो पहली बार सभी एंफिवियन जो हैं इतने भी आप एंफिवियन लेके चलें तो अधिकतर एंफिवियन अपनी जीब को अपने मुझे बाहर निकाल लेते हैं लेकिन कुछ आपके एंफिवियन ऐसे भी होते हैं जो अपने मुझे बाहर नहीं निकाल पाते हैं जीब को जैसे क्रोकोडाइल आपने सुनाओगा दरियाई घोडा चीक है तो ये सब चीजे क्या है ये कभी भी अपने मूँ से जीब को बाहर नहीं निकाल पाती है लेकिन इसके अलावा और भी तो होते हैं जैसे टोड या फिर आप आप नॉर्मल मानके चलिए कोई भी मैडक फ्रॉग चीक है तो फ्रॉग जो होता है वो अपनी जीब को आसानी से अंदर और बाहर कर लेता है है ना कैसे कर लेता है पहली बार कि इसकी जीब तो थोड़ी इस्टिकी होती है इस्टिकी मतलब चिप चिपी होती है थोड़ी से चीक है और साथ में इसकी जी पर देखने को मिलती है किसी किसी में ठीक है कि वहीं जब हम बात कर रहे हैं कि फ्रॉग जो है यह अपनी जीब को आसानी से अंदर और बाहर पर ले रहा है इट मींस कि इसकी जो मसल्स होती है एंफीबियन के तंग होती है जीब जो होती है उन में पेशियां पाई जाती है क्या पाई जाती है पेशियां पाई जाती है और इन पेशियों को हम कहते हैं प्रोटेक्टर मसल्स एंड रिट्रेक्टर मसल्स चेक है तो इन पेशियों को हम क्या कहते हैं प्रोटेक्टर मसल एंड रिट्रेक्टर मसल यह प्रोटेक्टर मसल के बारे में आप लोगों ने सेकंड यर में भी पढ़ा होगा जब पढ़ाया जाता है हमें लोको मोशन के बारे में इसने लोको मोशन के बारे में कि उनमें फुट में क्या मुझूद होता है पैरों में फुट में प्रोटेक्टर रिप्रेक्टर में सब्सक्राइब जो उस फुट को अंदर और बाहर मिकालने में मदद करती हैं सिमिलरली इसकी भी जीब में भी यह दोनों ही पेशियां पाई जाती है जिसकी मदद से अपका कोई भी एंफीबियन जो है अपने जीब को अंदर और बाहर आसानी से कर सकता है चीक है चलिए अब हम बात करेंगे नेक्स्ट चलिए चीके क्लास तो इसके आगे की बात फिर हम लोग करते हैं